हेलो फ्यूचर डॉक्टर्स, कैसे हैं आप लोग और कैसी चल रही है आपकी स्टडी? NEET 2023 एग्जामिनेशन का अप्रॉक्सीमेट 180 डेज अभी बचा हुआ है। दो चार दिन ज़्यादा हो सकता है, दो चार दिन कम हो सकता है। ऐसे केस में कैसे आप अपने स्टडी को बेहतर बना सकते हैं? अगर Physics में अभी तक आपके पास कॉन्फिडेंस नहीं, बहुत लो मार्क्स सिक्योर कर रहे हैं, इवन आप जीरो लेवल पे भी हैं, तो इस स्टेज से कैसे बचे हुए 150 डेज में सिर्फ 150 प्लस मार्क्स सिक्योर कर सकते हैं, सो दैट रेस्ट जो 30 डेज है वो सिर्फ और सिर्फ और मॉक पेपर के लिए, सिर्फ मॉक टेस्ट देने के लिए आप यूज कर सकते हैं। Physics जैसे सिंपल सब्जेक्ट के लिए आपको कुछ पैटर्न फॉलो करना होता है। सबसे पहले टॉपिक वाइज थ्योरी आपको कंप्लीट करना होता है। अगर आप पहले से कंप्लीट कर चुके हो तो अच्छी बात है, अगर आप नहीं कंप्लीट किए हो तो जहां भी आप स्टडी कर रहे हो, किसी भी कोचिंग से, कहीं से भी आप पढ़ाई कर रहे हो, टॉपिक वाइज थ्योरी कंप्लीट कीजिए। और चैप्टर देख के कभी भी घबराना नहीं है। जनरली हम क्या करते हैं, जब चैप्टर को आप पढ़ने के लिए जाते हो तो पढ़ना ही छोड़ देते हैं, क्योंकि सोचते हैं अरे 10 टॉपिक है, इतना सारा न्यूमेरिकल्स, इतने सारे पैटर्न, इतने सारे फार्मूले कैसे करने होंगे हमें। तो ऐसा नहीं थिंक करना है, एक टॉपिक के लिए आप थिंक करो, एक दिन में एक से दो टॉपिक फिनिश करो, that will also be sufficient. Next topic wise question आपको अप्लाई करना है। टॉपिक वाइज थ्योरी पे जैसे कमांड हो जाता है, क्लियर हो जाता है, आप after that you have to jump on topic wise question. Topic wise question practice कीजिए यहाँ से, and at the end you have to solve chapter wise question, so that आप टॉपिक वाइज ऑलरेडी स्ट्रॉन्ग कर चुके हो, इसके बाद आपको चैप्टर वाइज पे जंप करना है। तो आप, आपको पता लगे कि किस क्वेश्चन में कैसे इंप्लीमेंट करना है। टॉपिक वाइज जब करने के लिए जाते हो तो आपको पहले से माइंडसेट रहता है ये आपका कि इस टॉपिक का ही क्वेश्चन है, लेकिन जब चैप्टर वाइज करने के लिए जाते हैं तो कई बार हमें ऐसा होता है यही नहीं पता लगता है कि इस टॉपिक से ये क्वेश्चन आया हुआ है। तो so that you will not feel same difficulty in NEET 2023 examination और further. First you have to practice topic wise and after that you have to practice chapter wise question. तो इस टाइप से अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो ईजिली आप 150 प्लस मार्क्स को अचीव कर सकते हैं अगर आप ये फॉलो करते रहे तो। अगर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए, सभी important question topic wise and chapter wise, तो नीचे लिंक दिया हुआ है ब्रह्मास्त्र टेस्ट सीरीज का, वहां पे आप जाके क्लिक कर सकते हैं, जिसमें मोर देन 2500 क्वेश्चन आपको मिलेगा और सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे प्रेजेंट है। इसको प्रैक्टिस करने के बाद आपको और कुछ करने की जरूरत नहीं है और यहाँ पे आपको हकीकत पता लगेगा। आप कहाँ से पढ़ाई कर रहे हैं इससे फर्क नहीं पड़ रहा है, लेकिन जब आप इस टेस्ट को अटेम्प्ट करेंगे तो आपको आपका असलियत पता लगेगा। आप हो सकता है आप अपने क्लास टेस्ट में बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हो, लेकिन यहाँ पे आप एक दो टेस्ट देखिए जो कि फ्री है। After that you have to pay and you have to purchase, you have to attempt all the questions. So आप एक बार अपना हकीकत जरूर पता कीजिए इस टेस्ट को अटेम्प्ट करके। Wish you all the best. अगर और भी कोई आपके मन में डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, नेक्स्ट वीडियो में मैं वो डिस्कस करूँ।